एक वक्त था जब नभे के दश्रक के मशूर अभीनेता और सिंखम कहे जाने वाले अजय देवगन पर लाखो लड़किया मरती थी और आज मी मरती हैं लेकिन सब को छोड़ें जनाब का दिल तो ऐसी आठ अभीनेती पर आया जो इनकी जिंदगी में आई और बात में इने एक एक करके छोड़कर चली गई पर हां बॉलिवड के इतियास के पन्नों में उनके साथ इनका नाम चुड़ा का जुड़ा रहा गया तो आखिरकार कौन थी वो आठ अभीनेतीया कैसे अजय का दिल उन पर आया था आई आए आपको भी उन अभीनेतीयों की बारे में बताते हैं नमबर एक रवीना टंडन एक ऐसी नड़की थी जिसे में प्यार करता था दोस्तों ये गाना सुनकर आपको अजय देवगन स्टार फिल्म दिल्वाले की यादाई होगी जिसमें सिंगम अपनी हीरोईन रवीना टंडन की खुबसूरती पर खायल हो गये थे और काफी नजदीक भी आगे थे पर बात में अक्टरस करिश्मा कपूर के लिए आज ये ने रवीना को धुगा दे दिया था जी हाँ बॉलिवड के सिंगम अजदेवगन को फिल्म जिगर के सेट पर अक्टरस करिश्मा कपूर से भी प्यार हो गया था जिनके नीचर पर ये फिदा हो गयते हैं पर बात में आप से एन बन के चलते हैं अजे ने करिश्मा से भी दूरी बना ली थी वही सिंगा मजदेवगन का नाम अपनी कच्छे थागे फिल्म की हिरोईन मनीशा कोराला के साथ ही चुड़ा था जहां पर ये मनीशा की सुन्दता को देखकर उन पर लट्टू हो गयते पर आक्टरस की लाइफ में पहले से काफी सारे लोग थे इसलिए आक्टरस ने इने अपनी सिंदेगी में जगा नहीं थी ड्रामा कुइन कंगरा नरावत के साथ भी अजे का नाम जुड़ चुका है जब इन्होंने तेज फिल्म में साथ काम किया था तो वहीं से इनके अफैर की खबरे सामने आए थी लेकिन बाद में अजे की पत्नी काजल की दखल अंदाजी की वज़े से इनका ब्रेक अप हो गया अलेही आजाक्रस तब्बू को अजे की बस फ्रिंट कहा जाता है पर जब काजल ने ने तलाग दिने की धमकी दी तो अभिनेता ने अपने कदम पीशे कर लिये थे इलियाना की तरह ही देदे प्यार दे फिल्म में अभिनेता अजेदेवगन की खोटी रकुल प्रिसंग भी इश्च के लड़ा बैठे थे और फिर इननों ने काजल से छट मंगनी पड़ बिया कर घर बसा लिया था वैल दोस्तों आपको अजे किस अक्टरूस के साथ ज़स्ते हैं कमेंट करके ज़रूर बताएं साथ इसी तमाम खबरे जानने के लिए चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले